So hello everyone guys, Har Har Mahadev, radhe radhe। कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे हो, अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ। भगवान कृष्ण आपको इस टाइम पे क्या बताना चाहते हैं, उनका क्या मैसेज है इस टाइम पे ओके आपके लिए। सो गाइस, यहाँ पे फर्स्ट पाइल है मैजिशियन कार्ड एंड ऑल्सो अगर आपके नेम का फर्स्ट इनिशियल इनमें से आता है तो आप आराम से फर्स्ट पाइल पिक कर लीजिए ओके। एंड अगर आप टू ऑफ कप्स कार्ड को पिक करना चाहते हो तो सेकंड पाइल आपके लिए, और अगर आपके नाम का पहला अक्षर इनमें से आता है तो सेकंड पाइल आपके लिए है एंड फर्स्ट पाइल आप दोनों ही पाइल्स में से जो मर्जी पाइल अपने लिए पिक कर सकते हो, ठीक है। एंड गाइज, अगर आप न्यू हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लो पहले तो चैनल को रीडिंग स्टार्ट करने से पहले, बिकॉज अगर आप फॉलो नहीं करोगे चैनल को तो कैसे आपको गाइज, न्यू न्यू जो मैं अपलोड्स करूँगी वो कैसे आपको मिलेंगे मॉर्निंग एंड इवनिंग में, है ना। सो गाइज, ऑल्सो अगर आप लोगों को पर्सनल रीडिंग चाहिए किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड तो आप मुझे डीएम कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे ओके। लिंक इंस्टाग्राम का डिस्क्रिप्शन में होगा टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोगों जो ऊपर अबाउट सेक्शन है ना वहाँ से भी देख सकते हो, ठीक है। वहाँ आप मुझे मैसेज करना, वहाँ स्पेल्स की बुकिंग, कुंडली रीडिंग एंड Tarot रीडिंग सभी चीज़ें होती हैं। सो फर्स्ट पाइल स्टार्ट कर लेते हैं आपकी रीडिंग से। सो गाइस, भगवान कृष्ण यहाँ पे आपको क्या बताना चाहते हैं, यहाँ पे आपके नाम का पहला अक्षर है ओके। अगर आप इनको पिक करना चाहते हो आपके love, money, career, marriage, current feelings आपके पार्टनर की भी इसी में हम देख लेंगे, ठीक है, वो क्या है यहाँ पे, ठीक है। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हो या आपकी शादी फिक्स हो गई है या ऐसा कुछ भी। एंड गाइस, आपको अगर मैं बताऊं, ये रीडिंग में आपको 6:30 तक आई थिंक आ जाएगी, बट मैं ये 5 ओ क्लॉक बना रही हूँ, ठीक है। अभी 5 बजे मैं इसको बना ही रही हूँ आपके लिए। सो देख, वैसे तो आपके लिए अपलोड हो जाएगी, यस। एनीवेज, जल्दी जल्दी रीडिंग कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। सो, यहाँ पे गाइस मैजिशियन कार्ड है, ये आपको शो कर रहा है कि यस आपके जो भी पर्सन हैं या फिर आप हो, आप इस आने वाले टाइम में भगवान कृष्ण की तरफ से आपको एक तरह से ब्लेसिंग मिलेगी कि आपकी जो विशेस हैं वो फुलफिल होते हुए आपको दिखेंगी, ठीक है। आपने अगर कुछ मैनिफेस्ट किया है वो आपकी इच्छा पूरी हो सकती है, इच्छा पूर्ति की एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं, ठीक है। एंड बहुत सारी चीज़ें मैनिफेस्टेशंस आप करते हुए दिख रहे हो, बहुत सारे। अभी न्यू मून भी आ रहा है गाइज, अगर आपको स्पेल बुक करवाने हैं अपने लिए वो बहुत अच्छी एनर्जीज होती हैं। न्यू एंड फुल मून पे आप करवाया करो स्पेल बुक, ठीक है। अगर आप बीच में करवाओगे तो फिर आप मनी दे दोगे एंड आप कहोगे कि मैम आपने स्पेल नहीं स्टार्ट किया, ठीक है। तो new moon and full moon के एक दिन पहले आप पेमेंट कर देना, देन आफ्टर दैट मैं आपके स्पेल्स कर दूंगी, ठीक है, उस दिन। एंड रिलेशनशिप, करियर, जॉब, मनी, जो भी आपको करवाना है marriage के लिए आप करवा सकते हो। सो यहाँ मैजिशियन आपके पास सभी चीज़ें हैं गाइस, सभी एलिमेंट्स आपके पास है। मैजिशियन के पास सब चीज़ें होती हैं। जैसे आपके पास बुक्स हैं, आप एक स्टूडेंट हो, आपके, आपको एग्ज़ाम देना है किसी, किस लाइक फॉर एग्जांपल आपको एसएससी का ही एग्ज़ाम देना है या यूपीएससी का एग्ज़ाम देना है, उसके लिए आपको प्रिपेयर तो करना ही पड़ेगा। वो आप कैसे करोगे? मटेरियल्स होने चाहिए ना आपके पास, बुक्स होनी चाहिए, वो मटेरियल होने चाहिए जिसके थ्रू आप प्रिपेयर करो। सो वो चीज़ें दिख रही हैं, आपके पास सब कुछ है, बस आपको अब manifestation, law of attraction, L O A का यूज़ करना है, है ना। सो ऑफ कोर्स ये चीज़ें आप करते हुए दिख रहे हैं। एंड यहाँ पे ना रेड कलर बहुत एनर्जीज दिख रही हैं। सो एंड येलो, हैप्पीनेस यहाँ पे आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हुए दिख रही है। खुशियाँ यहाँ पे आपकी लाइफ में आना चाहती हैं, मैनिफेस्ट होना चाहती हैं। यहाँ पे जेमिनाई राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है गाइस। ओके, सो यहाँ से देख लेते हैं। Okay, so nine of pentacles की एनर्जीज हैं यहाँ पे। नाइन ऑफ पेंटिकल्स, मैंने कहा ना रेड एंड येलो कलर की एनर्जीज, एंड पहले कार्ड में ही वो एनर्जीज आ चुकी हैं येलो, येलो एंड रेड कलर की। सो यहाँ पे page of wands, okay, king of swords की भी एनर्जीज आ चुके हैं यहाँ पे। Okay great, and last one is hangman. Okay so guys अभी तो आप स्टक हो कहीं ना कहीं, मुझे ये दिख रहा है। आप मैनिफेस्टेशन तभी कर रहे हो, वैसे तो मैनिफेस्टेशन करनी अच्छी है, चाहे आप सक्सेसफुल हो चाहे नहीं हो, चाहे स्टक हो चाहे नहीं हो, बट यहाँ पे जो मुझे एनर्जीज दिख रही हैं, आप ना अपॉर्चुनिटीज़ का वेट कर रहे हो। सो सॉरी, आप अपॉर्चुनिटीज़ का वेट कर रहे हो। आपको मतलब होता है ना कि यस आप स्टक हो किसी चीज़ में, आपको चाहिए कि यस आप इससे निकल पाओ, कैसे निकलोगे। करियर की वजह से आप स्ट्रेस में हो थोड़ा सा इस टाइम पे, या तो आपके एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, वैसे भी आजकल एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, है ना, सी बी एस ई वालों के प्री बोर्ड आई थिंक होने वाले हैं उनके, यस आई नो। <laughs> तो ये चीज़ मुझे दिख रही है, एग्ज़ाम्स की भी एनर्जीज दिख रही हैं, आप स्टक हो के कैसे मैं आगे बढ़ूँ कैसे नहीं, ठीक है। करियर की वजह से भी, जॉब करियर की वजह से भी आप थोड़ा सा स्टक हो इस टाइम पे। आपका, आपको कहा जा रहा है आपके अवेकनिंग प्रोसेस चल रहा है, डोंट वरी, जो भी हो रहा है उसका कोई ना कोई रीज़न होता है। ओके, एंड यहाँ पे गाइस नाइन ऑफ पेंटिकल्स हैं। अगर आपका बिजनेस है गाइस, वहाँ पे तो मुझे सक्स-, अच्छा, मतलब अच्छा रिस्पॉन्स दिख रहा है आपको। अगर आपका बिजनेस वगैरह है तो वहाँ पे आपको अच्छा रिस्पॉन्स दिख रहा है, आपका बिजनेस अच्छा चलता हुआ दिख रहा है। नाइन ऑफ पेंटिकल्स है। आपको कहा जा रहा है अगर आपको मतलब या तो टाइम या तो आपको मतलब होता है ना कि यस आपके अंदर से निकल रहा है कि यस मुझे डोनेट करना है कुछ ना कुछ पार्ट अपनी इनकम का, या कुछ ना कुछ डोनेट करने का आपका मन कर रहा है या नहीं भी कर रहे तो आप कर सकते हो। बहुत अच्छी एनर्जीज आपको आपके लिए मैनिफेस्ट होंगी। अगर आप दस रुपये दोगे आपके लिए दस गुना या सौ गुना आपकी तरफ आता हुआ उसका अमाउंट दिखेगा। ओके, सो यहाँ पे है पेज ऑफ वॉन्ड्स।
सो पेज ऑफ वॉन्ड्स ये शो करता है कि आपकी लाइफ में आ, कोई ना कोई फायर साइन के पर्सन भी आते हुए दिख रहे हैं एंड कोई ना कोई एयर साइन के भी पर्सन आते हुए दिख रहे हैं। एक पर्सन तो थोड़े से इमेच्योर हैं, एक पर्सन मैच्योर एनर्जीज में है। ओके, ये भी एनर्जीज हो सकते हैं एंड यहाँ पे आपकी भी एनर्जीज हो सकती है कि आपकी तरफ बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आते हुए दिख रहे हैं, आप उनको ग्रैब करना चाहते हो, चाहे वो छोटी अपॉर्चुनिटीज़ ही लग रही हैं आपको, बट वो आपके लिए आगे जाकर अच्छी हो सकती हैं। एंड किंग ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जीज है, ये शो करती है कि आप अपनी लाइफ में क्लियर कट रहना पसंद करोगे आने वाले टाइम में, क्लियर कट बात करना पसंद करोगे। एंड भगवान कृष्ण आपको यही कहना चाहते हैं, डोंट वरी, आप अपनी लाइफ में क्लियर रहो सो that आपकी लाइफ में जो भी आपको चाहिए वो आपको मिल पाए। ओके, आपके लिए पाइसिस राशि, Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius and Aries, Leo, Sagittarius important हो सकते हैं साइंस। यहाँ पे सभी के सभी साइंस हैं, water, fire, air and pentacles means earth signs. So bottom of the deck is world. Oh my god, wow guys, आप मुझे ऐसा दिख रहा है आप कहीं ट्रैवल करना चाहते हो आप, बट नहीं कर पा रहे हो because of the weather. Okay, because आजकल जैसा है, जैसा वेदर चल रहा है ना, उसकी वजह से मतलब ठंड बहुत है, है ना। I don't know दूसरी स्टेट्स में क्या हालात है, हमारे पंजाब में जहाँ पे, जहाँ से मैं हूँ नॉर्थ साइड से, <laughs> वहाँ पे तो गाइज बहुत ठंड है, बहुत ठंड है। एंड यहाँ पे टू ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जीज हैं, ये शो करती हैं कि आपकी लाइफ में आ, मतलब मैं मिडल से हूँ पंजाब से, ठीक है, सो वो देख लेना आप कहाँ से हैं, मिडल, मिडल क्या है पंजाब से, <laughs> ठीक है। सो यहाँ पे टू ऑफ स्वॉर्ड्स है, कहीं ना कहीं यहाँ पे ना मुझे दिख रहा है कि आप थो, थोड़े से कंफ्यूज भी हो किसी चीज़ को लेकर। सो भगवान कृष्ण कहना चाहते हैं कंफ्यूज मत हो, ओके। आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ साइकिल्स कंप्लीट हो रहे हैं, इस वजह से ये एनर्जीज आपके अंदर आ रही हैं। बट मनी वाइज अच्छा दिख रहा है आगे एनर्जीज। लव लाइफ में थोड़ा स्ट्रक एनर्जीज हैं, ठीक है, कंफ्यूजन यहाँ पे चल रही है, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप की वजह से हो सकता है ये। करियर में भी अच्छा चल रहा है and money wise and marriage का इस यहाँ पे थोड़ा सा भी मैनिफेस्ट ही करो, लॉन्ग डिस्टेंस से ही रिश्ता आएगा, या अगर आए हैं दो तीन रिश्ते आए हुए हैं, कंफ्यूजन चल रही है किसको चूज़ करना है किसको नहीं, ओके, या जब भी आएगा ऐसे ही होगा। यहाँ से गाइस सीधे टावर मोमेंट है, कहीं ना कहीं अभी आपकी लाइफ में टावर मोमेंट चल रही है, एकदम से आप हिले हो, कोई ना कोई रीज़न हो सकता है, ठीक है, कहीं ना कहीं ऐसी कोई सिचुएशन चल रही है जिसकी वजह से आप हिल चुके हो कि ये क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ मेरे साथ। बट आपको कहा जा रहा है अपने ऊपर काम करो, अभी इंडिपेंडेंट बनो, अगर नहीं हो आप independent. Healer of the ages की एनर्जीज हैं, ये शो करती है कि अपनी हीलिंग करो अभी इस टाइम पे, ठीक है, इस वजह से भी आपके काम नहीं बन रहे हैं, और तभी टावर मोमेंट अभी इस टाइम पे आ चुकी है आपकी लाइफ में। अगर आई हुई थी बहुत टाइम से तो गाइस हीलिंग करो अच्छे से ही, अगर हीलिंग करोगे तो जल्दी ही ये टावर मोमेंट भी ख़त्म हो जाएगा।
एंड यहाँ पे जर्नी हंड्रेड परसेंट गाइस, कहीं ना कहीं आप ट्रैवल करना चाहते हो, कहीं ना कहीं जाना चाहते हो, चाहे मेंटल, चाहे मेंटली, चाहे फिजिकली, चाहे स्पिरिचुअली, ठीक है, आप जर्नी पे जाते हुए दिख रहे हो मुझे। टू नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है आने वाले टाइम में, आप कहीं ना कहीं ट्रैवल करते हुए मुझे यहाँ पे दिख रहे हो। एंड ये ट्रैवलिंग शॉर्ट डिस्टेंस पे नहीं होने वाली है, ये लॉन्ग डिस्टेंस पे होने वाली है। वर्ड कार्ड है यहाँ पे। अगर आप फॉरेन जाने का भी ट्राई कर रहे हो वो भी यहाँ पे आपके लिए एनर्जीज आते हुए दिख रहे हैं कि यस, अनएक्सपेक्टेड आपके लिए कोई ना कोई काम आपका बन सकता है जिसमें आप स्टक थे बहुत टाइम से, आपको नहीं पता चल रहा था क्या होने वाला है आपकी लाइफ में, ठीक है। सो यहाँ पे गाइस भगवान कृष्ण के एंड में हम मैसेज देख लेते हैं, वो आपको क्या खुद क्या बताना चाहते हैं अपनी एनर्जीज के थ्रू। आपके लिए टेन नंबर या टेन डेट, गाइस मेरा बर्थडे भी आ रहा है ना टेन डेट को, ओ my God wow. Ten number आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, fifty one number, six number, two number. And guys blessing send करना ओके कमेंट सेक्शन में मेरे लिए कि यस मेरी लाइफ आगे अच्छी हो, है ना, आपकी भी अच्छी हो, I hope. सो तब तो मैं आपको बताऊंगी, उस दिन भी रीडिंग आएगी ही, ऐसा नहीं है कि रीडिंग नहीं आएगी, पिछले साल भी आई थी, लास्ट ईयर भी आई थी। एंड उसके I think two days के बाद ही मेरे मम्मा की हेल्थ अच्छी नहीं हुई, मतलब घर पे ही थे, अच्छे थे, बस थोड़ा सांस की इशू हुआ एंड नेक्स्ट डे ही उनकी मतलब ऐसे, मतलब मेरे मम्मा मेरे बर्थडे के बस दो तीन दिन बाद ही मतलब चले गए हमें छोड़कर यहाँ से, थ्री डी वर्ल्ड से। फाइव डी में शायद होंगे मेरे साथ वो, या फोर डी में, है ना। सो, यहाँ पे बी पॉजिटिव की एनर्जीज हैं। Know that for every bad and unwanted happening a divine plan is working, wait for the right time. So आपको बोला जा रहा है पॉजिटिव रहिए, जो भी हो रहा है आपकी लाइफ में आपको पता होना चाहिए। Know that for every bad and unwanted happening, guys आपको पता होना चाहिए, चाहे आपके साथ अच्छ-, बुरी बात चीज़ें भी हो रही हैं, चाहे आप उनको चाहते भी नहीं हो वो आपके साथ हो, बट वो हो रहा है because कुछ ना कुछ डिवाइन प्लान वहाँ पे चल रहा है। एंड वेट करिए सही टाइम का, जो भी आप चाहते हो अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करते रहो अपनी लाइफ में जो आप चाहते हो, बट वेट करो डिवाइन टाइमिंग का, ठीक है। डिवाइन प्लान यहाँ पे वर्कआउट होता हुआ दिख रहा है, डिवाइन इंटरवेंशन यहाँ पे होगी। एंड विश्वास रखो गॉड में एंड एक्ट करो उसी हिसाब से। He will help you and all your pains and difficulties will go. भगवान आपकी, कृष्ण यहाँ पे आपकी, अ, हेल्प करते हुए दिख रहे हैं, आपको दर्द से निकालते हुए दिखेंगे आपको आने वाले टाइम में। जो भी आपकी लाइफ में डिफिकल्टीज आ रही हैं ना इस टाइम पे, उससे आपको बाहर निकाल देंगे, ठीक है। जो भी टावर मोमेंट चल रही है उससे आने वाले टाइम में भगवान कृष्ण आपको बाहर निकाल देंगे। अभी जो चल रहा है उसको चलने दो, गो विद the flow के एंड एक्ट now guys. जो भी आप करना चाहते हो थोड़ा सा अभी भी कर दो, एक्ट now, ठीक है, कि एनर्जीज आ चुकी हैं। सो गाइज अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो, like this reading, subscribe to my channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, radhe radhe, God bless everyone, bye guys. So hello everyone, second pile, अगर आपको रीडिंग So sorry, hello everyone, Har Har Mahadev, radhe radhe guys. अगर आपने सेकंड पाइल को पिक किया था तो गाइस आपके लिए यहाँ पे ये रीडिंग है। आई होप, पता नहीं क्यों मैंने ऐसे बोला, आई थिंक मरकरी रेट्रोग्रेड की वजह से ही हुआ है ये। एनीवेज, यहाँ पे मैं इसको वीडियो को कट नहीं करना चाहती हूँ, ना ही मैं इसको एडिट करना चाहती हूँ। ओके, सो यहाँ पे है गाइस, अगर आपने टू ऑफ कप्स कार्ड को पिक किया है या फिर आपके नेम के फर्स्ट इनिशियल्स इनमें से आते हैं तो आपके लिए सेकंड पाइल थी, ठीक है। आराम से आप देख सकते हो पॉज करके इस रीडिंग को। सो यहाँ पे गाइस टू ऑफ कप्स की एनर्जीज। ओके, सो ये मुझे बता रही है कि आपकी लाइफ में कोई ना कोई, यहाँ पे भगवान कृष्ण ये बताना चाहते हैं, कोई ना कोई आपके सोलमेट की एंट्री हो सकती है आने वाले टाइम में, या अगर है कोई सोलमेट आपकी लाइफ में, वहाँ यहाँ पे वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेना चाहते हैं। यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि यस, वो आप चाहते हैं कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो ले अपने कंधों पे अब, है ना। सो ऑफ कोर्स वो आपकी तरफ वो बढ़ना चाहते हैं अपनी लाइफ में, ठीक है। अब वो आपकी तरफ और आगे आना चाहते हैं कि आगे आकर स्टेप लिए जाएं आपके लिए अपनी लाइफ में। एंड यहाँ पे यूनिवर्स यहाँ पे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हुए दिख रहे हैं, एंजल्स प्रोटेक्शन यहाँ पे आप दोनों को मिलते हुए दिख रही है, ठीक है। एंड यहाँ पे होम की तरफ रास्ता यहाँ पे है, ठीक है, आपको घर की तरफ लेकर जाते हुए दिख रहे हैं अपने। कुछ ना कुछ ऐसा है, चाहे वो आपके पर्सन आ रहे हैं शादी के लिए, अरेंज marriage वाले ही, ठीक है, शादी वाली रीडिंग आप देख लेना, marriage वाली, बाकी मैं डालूंगी दो तीन दिन में और, ठीक है। बट यस, अ, ये जो भी पर्सन है ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अब लेना चाहते हैं, मतलब ये चाहते हैं कि अब आपके साथ आगे बढ़ा जाए, ठीक है, एंड अब आपके साथ अपना फ्यूचर देखा जाए। भगवान कृष्ण की तरफ से ये एनर्जीज आई हैं तो कोई ना कोई वजह तो होगी ही, है ना। बाकी यहाँ से देख लेते हैं क्या आ रहा है आपके लिए, ठीक है। सो गाइज, अगर आप न्यू हो चैनल पे तो ऑफ कोर्स सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना सो that आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे डीएम कर सकते हो इंस्टाग्राम पे, लिंक इंस्टाग्राम का डिस्क्रिप्शन में है। ओके, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से जो ऊपर चला गया है मेरी जो इमेज है उसके थोड़ा सा नीचे होके क्लिक करना, वहाँ से आप देख सकते हो। सो यहाँ पे फोर ऑफ कप्स की एनर्जीज, ओके, यहाँ पे world card, okay, great great great, eight of swords की एनर्जीज, ओके, ओ माय गॉड, यहाँ पे again wheel of fortune is here, wow. Bottom of the deck nine of swords, middle energies क्या है यहाँ पे, page of wands, okay.
सो, यहाँ पे जो मुझे सबसे पहली एनर्जीज फील हो रही हैं यहाँ पे नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स की, मुझे अट्रैक्ट कर रही हैं बहुत ज़्यादा। मुझे ऐसा लग रहा है आप ना अभी किसी वजह से स्ट्रक हो अपनी लाइफ में, लव लाइफ में, करियर लाइफ में, कोई ना कोई वजह आपकी अभी दिख रही है। भगवान कृष्ण कहना चाहते हैं डोंट वरी, एंड वो च-, कहना चाहते हैं कि स्ट्रेस मत लो, ठीक है। जो भी आप रा-, आपकी रातों की नींद उड़ रखी है, लेट लेट सवेरे सो रहे हो आप, ठीक है, बहुत लेट लेट तक जाकर काम कर रहे हो, सो उनको वो बोलना चाहते हैं इतनी तो ज़रूरत ही नहीं है इस काम में जो भी आप कर रहे हो। लाइक आप स्टडी कर रहे हो, आप मॉर्निंग में जल्दी उठो एंड स्टडी करो, दिन भर स्टडी करो, रात को दस ग्यारह बजे तक तो सो ही जाओ, साढ़े ग्यारह तक, उससे लेट तो करो ही मत, है ना। सो, थोड़ा बिकॉज ये चीज़ें मुझे ऐसा भी दिख रहा है कि स-, आपको कोई ना कोई अच्छे सपने नहीं आ रहे हैं, मुझे यहाँ पे दिख सुन रहा है आपको अच्छे ड्रीम्स नहीं आ रहे हैं, आप स्ट्रक फील कर रहे हो, कुछ ना कुछ आपके मन में डर है यहाँ पे, बट वो इस वजह से डर है क्योंकि आपने अपने खुद को ही बांध रखा है, या फिर, अ, अपनी आईज़ को अगर किसी ने बांध दिया है आपको, आपको रास्ता नहीं दिख रहा है आगे कैसे जाना है, आपको ये फील नहीं हो रहा कि कैसे आगे बढ़ूँ, तो आपको ये पता होना चाहिए आपके पैर तो खुले हैं ना, कोई ना कोई रास्ता तो होगा ना उस चीज़ पे जाने का, उस चीज़ को टैकल करने का, है ना, उस प्रॉब्लम को। सो आपको कहा जा रहा है यूनिवर्स की तरफ से, ये भी हो सकता है कि आप शादी की वजह से स्ट्रेस में हो, शादी नहीं हो रही आपकी, है ना, सो उस वजह से आप स्ट्रेस ले रहे हो। सो आपको कहा जा रहा है डोंट वरी, I know आपकी तरफ बहुत सारे रिश्ते आए हैं बट वो आपकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं उसको फुलफिल नहीं कर रहे हैं, उन सब ची-, मतलब जैसा आप रिश्ता मांग रहे हो वैसा नहीं आ रहा है आपकी तरफ। सो ये आपको बोलना चाहते हैं यूनिवर्स कि डोंट वरी, समथिंग बिग और something destined is coming towards you, okay. कुछ ना कुछ आपकी किस्मत में लिखा होता है जिस वजह से काम नहीं बन पाते हैं, है ना। किस्मत भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, अगर शा-, मतलब जो चीज़ें डेस्टिन्ड होती है ना उसके लिए कि-, लक आपका बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सो, यहाँ पे फोर्थ कप यही शो कर रहा है कि आपके लाइफ में जो भी ये पर्सन आएंगे गाइज, ये, अ, यूनिवर्स की तरफ से भेजे जाएंगे। लाइक सी दिस, यहाँ पे भी कप है, यहाँ पे भी एक कप आपको मिलता हुआ दिख रहा है। सो, जो भी पुराने लोग हैं वो चले गए ना, उनको रिजेक्ट आपने कर दिया, अगर उसके बारे में मत सोच, कोई न्यू पर्सन यूनिवर्स की तरफ से भेजे जाएंगे अब आपकी लाइफ में, जो आपकी लाइफ में, अ, हो सकता है कि यस ये पर्सन ही आपकी लाइफ में आगे फ्यूचर में आपके साथ हों। यहाँ पे द वर्ल्ड कार्ड है। सो ये शो करता है कि आपकी लाइफ में जो भी ये पर्सन आ रहे हैं ये लॉन्ग डिस्टेंस से हो सकते हैं। आपके अगर रिलेशनशिप में हो आप तो कुछ अच्छा नहीं चल रहा है यहाँ पे, अ, तो आपके पर्सन थोड़ा अच्छा नहीं फील कर रहे हैं, मतलब वो जैसे होता है ना रातों की उनकी नींद उड़ रही है, वो स्ट्रक फील कर रहे हैं, वो चाहते हैं आपके साथ आगे बढ़ना बट आपको उनकी, अ, कमिटमेंट अगर उन्होंने दे भी दी है तो आप उनकी कमिटमेंट एक्सेप्ट नहीं करना चाहते हो, ठीक है। सो यूनिवर्स चाहते हैं कि अब आपके ऊपर है, but yes it's just for you, ये ऐसे ही होना था, ठीक है। यस, कोई ना कोई न्यू पर्सन भी आपकी तरफ आ सकते हैं, आपसे छोटी एज के हो सकते हैं, ठीक है, या इमेच्योर से लगते होंगे एज, एज चाहे आपकी जितनी हो या आपसे बड़ी हो, बट वो पर्सन इमेच्योरली बिहेव करते हैं, ठीक है, मतलब बच्चों के जैसा दिमाग है उस पर्सन का। सो, यहाँ से देख लेते हैं और क्या आ रहा है आपके लिए। बाकी गाइस आपके लिए सारी की सारी राशियाँ मैं यहाँ पे कहूँगी, because world and wheel of fortune में सभी के सभी साइंस यहाँ पे आते हैं। But major arcana Gemini, sorry Taurus, Leo, Scorpio, Cancer, Sagittarius and Aquarius, ये राशियाँ आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। ओके, सो यहाँ पे है, ये कैसे उल्टा हुआ I don't know. Third chakra archangel Chamuel, so I don't know क्यों इस ये कार्ड क्यों उल्टा आया, शायद कभी रखते रखते हो गया होगा, बट यस आपके लिए उल्टी एनर्जीज आई हैं। इसकी मर्जी मतलब ये हो सकता है कि आपके will power के ऊपर आप अच्छे से काम नहीं कर रहे हो, आप अपने अच्छे से क्राउन चक्रा का की हीलिंग नहीं कर रहे हो, आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक हो गया है, मतलब ऐसा हो सकता है कि आपको फीलिंग्स इमोशंस फील ही नहीं हो रहे हैं, या अगर हो रही है तो गाइस यहाँ पे आपको कहा जा रहा है इन सब चीज़ों पे ऊपर काम करने की ज़रूरत है आपको, अपने हार्ट चक्रा के ऊपर, अपने क्राउन चक्रा के ऊपर, अपने सोलर प्लेक्सस चक्रा के ऊपर, सो that अपनी will power को स्ट्रॉन्ग कर पाओ, ठीक है, एंड ऑल्सो अपनी कॉन्फिडेंस को इंक्रीज कर पाओ, ठीक है आप। सो ऑल्सो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट है, कुछ ना कुछ कॉन्ट्रैक्ट है यहाँ पे। ऐसा हो सकता है कि अनएक्सपेक्टेड uh, काम आपके सामने खड़ा हो सकता है जो आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है। एंड ऑल्सो ये कॉन्ट्रैक्चुअल मतलब ऐसा हो सकता है अगर आप किसी रिलेशनशिप में आ रहे हो या हो अभी इस टाइम पे, वो डेस्टिन था आपके लिए, चाहे आप उसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहते बट वो आपके साथ ही रहेगा, because उसके लिए आपने यूनिवर्स के साथ ऊपर साइन किया है, ठीक है, कि यस ये पर्सन के साथ मैं इतना टाइम रहूँगा एंड इसको इतना टाइम देना है मुझे। एंड यहाँ पे डोर टू रोमांस है bottom of the deck. So romantic energies भी यहाँ पे दिख रही हैं, कहीं ना कहीं आप रोमांटिक एनर्जीज में आते हुए दिख रहे हैं, रोमांस का डोर आपके लिए ओपन होता हुआ दिख रहा है, आपके पर्सन रोमांटिक हो सकते हैं आने वाले टाइम में। थर्टी थ्री नंबर इंपॉर्टेंट होता है, मास्टर नंबर की एनर्जीज हैं यहाँ पे। आपकी आपके पर्सन की इंट्यूशन बहुत हाई है। Six number is also important for you, ten number, thirty seven number, ten को मेरा बर्थडे भी है, ठीक है, सो टेंथ ऑफ जनवरी। सो आपके लिए गाइस यही एनर्जीज आई हैं और मुझे कुछ एनर्जीज फील नहीं हो रही हैं। यहाँ पे मुझे ऐसा भी दिख रहा है अगर आप किसी ना किसी गवर्नमेंट के मतलब होता है ना, आप केस वगैरह आपके ऊपर हो रखा है या फिर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप चाहते हो, यस वो सॉर्ट हो जाए तो उसमें थोड़ा भी टाइम लगेगा, मुझे ऐसा दिख रहा है। यस टाइमिंग यहाँ पे है अभी लगने की, दो साल लग सकते हैं, आठ महीने आठ दिन भी लग सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ से देख लेते हैं क्या है आ रहा। भगवान कृष्ण यहाँ पे आपको क्या बताना चाहते हैं खुद अपनी तरफ से। Help is on the way. मैंने आपको बोला ना, आप स्टक फील कर रहे हो, आपको पता नहीं चल रहा आपको क्या करना है। Help is on the way. भगवान कृष्ण आपको यही कहना चाहते हैं, आपको हेल्प दी जाएगी। You will get answers to all your questions, don't worry, you will soon receive help. Worry मत करो, don't worry guys, okay. And आपको जल्द ही हेल्प दी जाएगी। आपको अगर कहीं पे हेल्प की ज़रूरत है एंड आपके जो भी क्वेश्चंस हैं उनके आंसर्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। Share your bounties, again वही चीज़ आपको कहा जा रहा है। अगर आपके पास आ, आपकी किस्मत ने ही बहुत कुछ आपको दे रखा है, आपके पास किस किस्मत से भी ज़्यादा आ चुका है, तो शेयर करो थोड़ी सी अपनी बाउंटीज़, ओके। एंड आपको बोला जा रहा है you have enough for your needs and some extra too. Share it with others. Remember the golden rule, what you give you get back. So guys जो आप दोगे उसके दुगना या चौगुना आपको मिलेगा, ओके। एंड आपके पास इनफ है आपकी ज़रूरतों के हिसाब से, एंड उससे भी कुछ ज़्यादा ही है, बट येस उसको शेयर करो दूसरों के साथ, ओके। एंड अभी के लिए गाइज इतना ही। अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो, like this reading, subscribe to my channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। भगवान कृष्ण का अगर मैसेज देखा है तो radhe radhe लिखते जाना, ओके। सो अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, radhe radhe, God bless you everyone. Personal reading के लिए आप मुझे डीएम कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, लिंक इंस्टाग्राम का डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट पर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, ओके। सो अभी के लिए इतना ही, बाय गाइस।